Hello friends, welcome to my channel. आज हम kairi ka sharbat और कैरी की जेली दोनों बनाने वाले हैं एक ही ट्रिक से। इसके लिए हमें कैरियों को अच्छी तरह से धो लेना है, पोंछ लेना है। इसके बाद इसका छिलटा उतार लेना है। छिलटे उतरने के बाद इसके टुकड़े कर लेने हैं हमें। टुकड़े छोटे या बड़े कैसे भी हो सकते हैं, लेकिन हमें इसकी गुठलियाँ अलग कर लेनी है। अब इसे कुकर में डालकर इसमें पानी डाल देना है। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस ये टुकड़े डूब जाएं इतना ही, लेकिन पानी ऊपर नहीं आना चाहिए टुकड़ों के। अब हमें दो सीटियाँ लगा लेनी है। ये नरम हो चुकी है कैरी। अब हमें इसे जार में डालकर पीस लेना है। इसके साथ हमें इसमें पुदीना ऐड करना है। पुदीने से बहुत ही इसका स्वाद बढ़ जाता है। इसके साथ आप काला नमक भी डाल सकते हैं इसमें। अब पीसने के बाद इसे हमें छान लेना है ताकि रेशा निकल जाए। अब हमें इसे कढ़ाई में डाल देना है। ये डेढ़ कटोरी पल्प है और इसमें हमें एक कटोरी शक्कर डाल देनी है। कैरी बहुत खट्टी थी मेरी, इसलिए इसमें डेढ़ कटोरी पल्प में मैं एक कटोरी शक्कर डाल रही हूँ। अब इसे हमें चलाते रहना है। मध्यम आँच, तेज आँच, मध्यम आँच, तेज आँच, इस तरह करते हुए हमें करीब सात से दस मिनट इसे पकाने के लिए लगे। अब आप देखिए इसका कलर बदलने लगा है, शक्कर पूरी पिघल चुकी है और सात से दस मिनट में ये पूरी तरह से रेडी हो जाता है। ये थोड़ा गाढ़ा होने लगे जब, तब ये बिल्कुल तैयार है और जब ये ठंडा हो जाता है तब ये बहुत ही गाढ़ा हो जाता है। अब हमें गैस बंद कर देनी है। अब ये ठंडा हो चुका है और देखिए इतना गाढ़ा हो गया है। अब हमें ग्लास में बर्फ़ डालकर इसे बस दो से तीन चम्मच डालना है। दो से तीन चम्मच पर्याप्त होता है। आप इसमें चाहें तो काला नमक या सादा नमक ऐड कर सकते हैं। इसके बाद पानी डाल दीजिए। इसमें पुदीने का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। और बस मिक्स किया और आपका शरबत रेडी। इसमें हमें थोड़ा सा भुना जीरा डालना चाहिए। इसके लिए मैं थोड़ा सा सेक रही हूँ इसे। सेकने के बाद इसे थोड़ा कूट लिया दरदरा सा और बस हमने इसे डाल दिया ऊपर। ये आपका शरबत रेडी है। और इसी तरह जेली बनाने के लिए जो बच्चों को बहुत ही अच्छी लगती है, थाली में मैंने थोड़ा घी लगा लिया है और इसी पल्प को डाल देना है और किसी कार्ड की मदद से या किसी पुष्टे की मदद से या किसी चमचे की मदद से आपको इसे फैला लेना है। इस तरह दबा दबा कर आप फैला लीजिए और दोपहर की धूप जो कड़क हो, केवल दो घंटे में ये रेडी हो चुका है। मैंने बारह बजे रखा था और दो बजे ये बिल्कुल रेडी हो गया है।
इस तरह जेली बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, खट्टी मीठी। ये देखिए, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट और बहुत ही अच्छी नरम लचीली और खट्टी मीठी जेली रेडी हो चुकी है। इसे आप रोल करके रख दीजिए, बच्चों का जब मन करेगा वो खाएंगे। एक ही चीज़ में हमारा शरबत और जेली दोनों तैयार हो चुकी है। और भी अलग-अलग रेसिपीज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।